हाय गाइस, मेरा नाम है jatinagarwal और आप जुड़ चुके हैं The Bull of Dalal Street channel के साथ। एक और नई वीडियो में आप लोगों का स्वागत है। इसके अंदर अगेन मैं बताने वाला हूँ कि मैं क्या कर रहा हूँ, तो investment एडवाइस नहीं है और मैं क्या कर रहा हूँ, क्यों कर रहा हूँ, सब मैं समझाने वाला हूँ। ये वीडियो रहने वाली है internationalInvesting के ऊपर। सो, हमने इंडियन investing की तो बहुत बार बात करी है, है ना, और यहाँ पे हमारा मेन फोकस भी रहता है कि इंडियन मार्केट्स में इतनी तेज़ी है तो यहीं पे पैसा बनाओ। बाहर पैसा भेजते हो, एक्सचेंज रेट का जो ट्रांसफ़र होता है वो भी कहीं ना कहीं you know fees में जाता है, थोड़े बैंक चार्जेस भी जाते हैं, वहाँ पे शेयर्स खरीदते हो तो वो आपके ट्रेडिंग अकाउंट में रहते हैं, डीमैट भी प्रोवाइड नहीं होता, तो थोड़ा रिस्क रहता है। वैसे देते हैं इंश्योरेंस कवर वगैरह सब कुछ और ऐसी कोई दिक्कत नहीं है अगर आप बड़े ब्रोकर्स के साथ जा रहे हो, बट फिर भी एक कॉस्ट आ जाती है जो आप लोगों को ध्यान में रखनी ज़रूरी है। और टैक्सेशन, टैक्सेशन सबसे बड़ी दिक्कत, टैक्स ज़्यादा लगता है अगर आप बाहर के शेयर्स खरीदते हो। तो इतनी सारी चीज़ें अगर हम कर रहे हैं, राइट, एंड उसके बाद टैक्सेस भी थोड़े एक्स्ट्रा भर रहे हैं बाहर अगर हम शेयर्स खरीद रहे हैं तो, तो बाहर शेयर्स खरीदे क्यों, पहली बात तो ये है। सो, सबसे पहला पॉइंट जो मैं यहाँ पे रेज करना चाहूँगा कि बाहर शेयर्स खरीदने आपको बिल्कुल ज़रूरी नहीं है। इंडियन मार्केट्स में बहुत तेज़ी लग रही है, इंडियन मार्केट्स में बहुत अपॉर्चुनिटीज़ है। इनफैक्ट मेरी जो ट्रेडिंग की वॉच लिस्ट है उसमें आज भी share सात आठ परसेंट ऊपर है। तो सोचो दिन में अगर सात आठ परसेंट कोई share ऊपर है और ट्रेड के लिए हमने उठा रखा है, तो कहीं ना कहीं आपको बिल्कुल बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है। तो एक जो यहाँ पे बहुत ज़्यादा एनवायरनमेंट ऐसा क्रिएट किया जा रहा है ना कि आपको internationalInvesting करनी चाहिए, मेरे ख्याल से आपको करने की ज़रूरत नहीं है अगर आप इंडियन मार्केट्स को भी ढंग से समझते हैं तो, और अगर आप स्टॉक पिकर हैं यहाँ पे खुद से। हाँ, अगर आप सिर्फ इंडेक्स फंड्स के भरोसे बैठे हैं तो फिर मेरे हिसाब से आपको बाहर एक्सपोजर लेना ज़रूरी है, बट फिर आप वो पराग पारेख के फ्लेक्सी कैप फंड के साथ कर सकते हैं जो कि बाहर अपना पैसा इन्वेस्ट करता है, बाहर की कंपनीज में पैसा इन्वेस्ट करता है। आप ऐसे केस में अगर आप इंडेक्स फंड्स और इन पर डिपेंडेंट है तो फिर आप एक चीज़ और कर सकते हैं, मोतीलाल ओसवाल का नैस्डैक हंड्रेड ई टी एफ है, वो भी आप बाई कर सकते हैं, तो नैस्डैक भी ट्रैक कर लेंगे। एम फैंग ई टी एफ भी हमने देखा है कि मिराए एसेट ने निकाला है, तो आप वो भी देख सकते हैं। तो आप चीज़ें तो कर सकते हैं, राइट, स्पेशली अगर आप लेट से you know mutual funds के भरोसे, इंडेक्स फंड्स के भरोसे ही हैं, तो आप डेफिनेटली जा सकते हैं बाहर एक्सपोजर थोड़ा लेने के लिए ten to twenty percent depending upon your risk profile and particularly depending upon what your financial adviser has to say. तो मेरी बात मत सुनना इसके अंदर, क्योंकि मैं आपका फाइनेंशियल एडवाइजर नहीं हूँ। अगर आप मेरे क्लाइंट हो तो फिर हम तो मतलब डिस्कशन में रहते ही हैं। सो अगर आपको नहीं पता, MoneyCraft is my SEBI registered investment advisory firm via which we do provide investment advice to our clients. तो सिंपल सी बात क्या है कि ज़रूरी नहीं है जाना, जोग्राफिकल डाइवर्सिफिकेशन की वजह से आप जा सकते हैं। तो उससे होगा क्या कि थोड़ा जो यहाँ की वॉलेटिलिटी एक्स्ट्रा कभी-कभी आपको देखने को मिलती है, तो मे बी वो डेवलप्ड इकोनॉमीज में आपको थोड़ी कम देखने को मिले। अगेन कह रहा हूँ मे बी, क्योंकि आप हांगकॉन्ग और इनके चार्ट देखोगे तो आपको पता चलेगा भैया बीस साल से पैसा नहीं बनाया किसी ने हांगकांग की मार्केट में, अगर वो बेच के नहीं निकला है तो। तो आप सोच सकते हो कि जो हैंगसेंग इंडेक्स है उसका क्या बुरा हाल हो रखा है इस समय, और कई सारी मार्केट्स ऐसी जिन्होंने परफॉर्म नहीं किया है, तो ये बात ध्यान रखें। तो अगर आप स्टॉक पिकर नहीं हैं, अगर आप खाली इंडेक्स फंड्स और उसके भरोसे हैं कि हाँ भैया मैनेज हो जाए पैसा किसी तरीके से और सब कुछ हो जाए, और आप एक डिसेंट रिटर्न एक्सपेक्ट कर रहे हैं ten to twelve percent which is very very fair, चौदह परसेंट तक भी ठीक है, बट हम mutual fund में उससे ऊपर एक्सपेक्ट करने को नहीं कहते because of multiple drawbacks that mutual funds inherently have, and कहीं ना कहीं रिटर्न्स आपकी एवरेज होती चली जाती हैं। प्लस इंटरेस्ट रेट गिर रहा है तो रिटर्न्स आपकी थोड़ी कम होंगी क्योंकि risk free rate of return कम हो रहा है, but that is a topic for another video, वो हम बाद में इकोनॉमिक्स डिस्कस करेंगे। बट आपको सिंपली समझना है, अगर आप बारह से चौदह परसेंट, दस परसेंट रिटर्न्स एक्सपेक्ट कर रहे हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है, आप बिल्कुल जोग्राफिकल डाइवर्सिफिकेशन दें। अंदर से भी एक सेटिस्फैक्शन आता है कि यार बाहर इन्वेस्ट हो रहा है पैसा, देखो बड़ी बड़ी कंपनीज में, एंड बाहर की कुछ कंपनीज तो बहुत ही शानदार है। तो अगर आप उस बेसिस पे जाना चाहते हैं तो बिल्कुल जाएं, वरना आप हंड्रेड परसेंट अवॉइड कर सकते हैं। मैं आपको बता रहा हूं, अभी हमारा करंटली MoneyCraft में एक भी क्लाइंट नहीं है जिनको हमने कहा हो कि आपको यूएस में इन्वेस्ट करना बहुत ज़रूरी है। मैं खुद से ज़रूर कर रहा हूँ, बट आपको बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है, मैं आपको ये बता रहा हूँ। अब आप कहोगे जतिन बार बार कह रहे हो ज़रूरी नहीं है बट खुद कर रहे हो, तो खुद मैं क्यों कर रहा हूँ वो मैं आपको समझाने वाला हूँ, और कितनी परसेंटेज लेके चल रहा हूँ वो सुनोगे तो आपको भी लगेगा कि हाँ यार फिर तो नहीं कर रहे, मतलब कहने की बात है। तो होपफुली अब तक आपको एक चीज़ क्लियर हो गई होगी कि बाहर इन्वेस्ट करना आपको ज़रूरी नहीं है, ये प्रोडक्ट्स आपको बेचे जा रहे हैं बहुत ज़्यादा। Until and unless you understand those things very very well, तब तक मेरे को लगता है कि आप इंडियन मार्केट्स में रहें, आप खुश हैं। अगर आपसे mutual funds, इंडेक्स फंड्स के भरोसे तो आप थोड़ा डाइवर्सिफिकेशन लेने की वजह से जा सकते हैं, बट अगेन यहाँ पे हम इतने लोगों से मिलते हैं, पंद्रह बीस दस एस आई पीस चल रही है अलग अलग mutual funds में, तीन से ऊपर मेरे ख्याल से आपको ज़रूरत नहीं है। एक ई एल एस एस हो गया, चार मिला के, तो वो चार अगर आप लेके चल रहे हैं तो I think they are more than enough. सबकी रिटर्न्स आप देखोगे तो बहुत सिमिलर रहती हैं on a longer time frame, plus आप में से मोस्टली लोगों के गोल्स लंबे समय के होने वाले हैं, तो वो रिटर्न्स आपकी वहीं चौदह परसेंट के अराउंड घूमेंगी, चौदह से पंद्रह। हो सकता है कि आप बुलिश एनवायरनमेंट में बेचे तो आपको ज़्यादा मिल जाए, बीस पच्चीस भी मिल जाए कभी, हो सकता है, राइट। बट अगर आप एक एवरेज मार्केट सिचुएशन के हिसाब से देख के चलेंगे तो चौदह पंद्रह टका मिल जाए रिटर्न, बहुत खुश रहो, बहुत अच्छी आउट परफॉर्मेंस है, क्योंकि एफडी आपको पाँच परसेंट ही दे रही है। तो ये तो हुई बात कि आप जा सकते हैं नहीं जा सकते, मेरे ख्याल से अवॉइड है। बट हाँ, अगर आप mutual funds, इंडेक्स फंड्स के ऊपर डिपेंडेंट है बहुत ज़्यादा तो आप जा सकते हैं। बट let us से कि अब किसी को इन्वेस्ट करना ही है, और पर्टिकुलरली मैं क्यों इन्वेस्ट कर रहा हूँ, मैं ये दो चीज़ें बता देता हूँ। तो कहीं ना कहीं अगर आपको इन्वेस्ट करना ही है तो आपको समझना बहुत ज़रूरी है कि क्या आप वो एक्स्ट्रा रिस्क लेना चाह रहे हैं और आप क्यों करना चाह रहे हैं। अगर आपको है कि जतिन मुझे बाहर इन्वेस्ट करने से पच्चीस परसेंट की ग्रोथ मिल सकती है तो, तो आप जाइए, मेरे को कोई दिक्कत नहीं है। बट अगर आपको है कि वहाँ पंद्रह परसेंट से कैपिटल बढ़ेगी तो कोई सेंस नहीं बनती, राइट। तो वो आपको देखना है कि आप कौन सा स्टॉक पिक कर रहे हैं। अब मैं क्यों इन्वेस्ट कर रहा हूँ इसके ऊपर हम आते हैं और इसी के ऊपर ज़्यादा डिस्कशन करेंगे, और मैं किस में पैसा डाल रहा हूँ वो भी मैं आपको बता रहा हूँ, again not an investment advice. तो अब तक मैंने बाहर की मार्केट्स में, यूएस मार्केट्स में दो इंस्ट्रूमेंट्स खरीदे हैं। पहला है आर्क का E T F, A R K, A R K W खरीदा है मैंने, जो कि नेक्स्ट जनरेशन इंटरनेट ETF है। आर्क के बहुत सारे ETFs हैं, राइट। एंड आपने अगर कैथी वुड का नाम सुना होगा तो वो आर्क के फंड को मैनेज करती हैं। बहुत ज़्यादा बुलिश रहते हैं ये लोग टेक्नोलॉजी और उस पर, और इसलिए इनको बहुत ज़्यादा मार भी पड़ती है। 160 डॉलर का था जब मैंने इसको ट्रैक करना स्टार्ट किया था, अभी आई थिंक 70 डॉलर्स पे चल रहा है। तो आप देख सकते हैं कि कितना हैवी प्राइस करेक्शन हुआ है। And the fund manager is still extremely bullish कि भैया पहले तो हम सोच रहे थे दो गुना तीन गुना होएगा, अब तो हमारा वैसे ही फंड आधा हो गया है, तो अब तो हम और भी ज़्यादा ग्रो करेंगे। मेरे को बहुत बार लॉजिक नहीं दिखता इन चीज़ों का, बट मैं वहाँ पे क्यों खरीद रहा हूँ ये फिर भी, क्योंकि मैं से टेक्नोलॉजीज प्ले कर पा रहा हूँ जो मैं इंडिया में प्ले नहीं कर सकता, राइट। तो उसके अंदर टेस्ला हो गया, बिटकॉइन हो गए, बहुत सारी चीज़ें जो फिर मैं यहाँ पे सोच भी नहीं सकता कि मैं कैसे बाय करूँ। तो ये सारी टेक्नोलॉजीज को, ब्लॉकचेन हो गई, अभी आप देखोगे फ्यूचर में जैसी मेटावर्स की बहुत डिस्कशन होगी ना, hundred percent they are going to buy stocks which will directly benefit from metaverse, right. तो होगा क्या कि वो ETF के अंदर वो ऐसे stocks आने लगेंगे जिससे बहुत अच्छी ग्रोथ हमें दिखनी शुरू हो जाएगी। मेटावर्स जैसी चीज़ों में हो रही होगी अगर ग्रोथ, तो, तो होगा क्या कि वो चीज़ इंडिया में तो मुझे दिख नहीं रही। इंडिया में मेरे को एक मैप में इंडिया दिखता है जो मे बी मेटावर्स में इंटीग्रेट होगा, बाकी मुझे बहुत ही कम कंपनीज दिख रही हैं जो इंटीग्रेट होंगी या बड़े स्केल पे जा सकती हैं, राइट। तो वहाँ पे लेकिन आप देखोगे तो वहाँ पे आपको ऐसी कंपनीज मिलेंगी और आर्क का काम है कि वो ऐसी कंपनीज को सेलेक्ट करें। I am very happy taking a huge capital loss in that, और वो मैं आपको आगे चल के बताऊंगा क्यों। सेकंड जो चीज़ मैंने वहाँ पे खरीदी है दैट इज लॉकहीड मार्टिन। अब भैया फाइटर प्लेन्स का शौक सबको ही है, वैसे मैं बिल्कुल नहीं चाहता वॉर्स वगैरह हो, और नियत वाइनी तो मैं हर बार लिखता हूँ अपनी वीडियो के एंड में जब से रशिया यूक्रेन की वॉर स्टार्ट हुई है, राइट। तो कहीं ना कहीं मैं वॉर के वैसे अगेंस्ट हूँ, बट मुझे बहुत ज़्यादा क्लैरिटी है कि अब वेपन्स आपके ज़्यादा बिकने ही बिकने हैं। तो वो इंडियन मार्केट्स में भी तेज़ी हमें दिख रही है, बट यहाँ पे कंपनी सरकारी है मोस्टली। लॉकहीड मार्टिन सरकारी कंपनी नहीं है। यस, यूएस गवर्नमेंट के हिसाब से उन्हें काम करना पड़ता है क्योंकि यूएस बेस्ड कंपनी है, बट फिर भी मुझे लगता है कि they will be able to sell a lot of planes. आप देख सकते हैं जो उनका डिफेंस सिस्टम है, so India bought S four hundred which is definitely the best, right. हमने रशिया से लिया सीधा, बट यूएस ने जब हमने रशिया से डील साइन कर ली थी तो यूएस ने कहा था कि आप हमसे क्यों नहीं ले लेते, हमारे पास थार्ड है। थार्ड कौन बनाता है? थार्ड आपका लॉकहीड मार्टिन बनाता है। आपके जो एफ ट्वेंटी टू रैप्टर वगैरह हो गए, जो F thirty five A B C configurations में आता है, कौन बनाता है? लॉकहीड मार्टिन बनाता है उन्हें अगेन, राइट। तो कहीं ना कहीं आप समझ सकते हैं कि बहुत सारी चीज़ें हैं जो लॉकहीड मार्टिन बना रहा है, और ये कहीं ना कहीं अपने नेटो फोर्सेज और इधर उधर अब बेचेंगे दबा के। और ये कोई माने ना माने, मैं तो शुरू से कहता आ रहा हूँ सबको अपने हथियार बेचने थे, एंड उसके लिए यूक्रेन की गवर्नमेंट ने बिल्कुल सेंसिबली रिएक्ट नहीं किया मेरे ख्याल से।
And you know Ukraine has become that battle ground जिसके बेसिस पे इनको बहाना मिल गया रशिया पे सैंक्शंस लगाने का और अपने हथियार ज़्यादा बेचने का। तो मेरे हिसाब से तो बिल्कुल यही हुआ है। नेटो में यूक्रेन को तब भी नहीं लेते, अब भी नहीं ले रहे और ना कभी फ्यूचर में लेंगे। बट रशिया को परेशान करने के लिए, ज़बरदस्ती ईस्टवर्ड एक्सपेंशन करने के लिए, और आपको हैरानी होगी जान के रशिया ने दो बार नेटो ज्वाइन करने की कोशिश करी when you know USSR fell apart. तो उन्होंने कहा कि अब तो भैया यूएसएसआर आई नहीं है तो अब नेटो क्यों एक्सपैंड कर रहे हो? उस पर कोई जवाब नहीं, कोई कुछ नहीं। यूएस रशिया ने अपना एक यू नो बनाया था अगेन टू काउंटर नेटो, वो भी ग्रुप इन्होंने डिसॉल्व करवा दिया कि we won't you know accept new members and we won't expand eastward further, but वो करते जा रहे हैं। सो, यहाँ पे अगर आप समझदार हो तो आप सबको पता है कि वेपन्स बेचने के लिए सारी चीज़ें हो रही हैं, एंड अगर वेपन्स बिकने ही हैं तो फिर आपको पता है कि कौन सी कंपनीज बेनिफिट करने वाली हैं, and to buy those is going to be a very very sensible decision. Yes, आपको लग सकता है जतिन ये तो बहुत ही मतलब ख़राब सिचुएशन की वजह से हम ले रहे हैं, बट uh, कुछ कर नहीं सकते। अब लॉकहीड मार्टिन का चार्ट देखो, वीकली चार्ट देखोगे, स्ट्रेट ऊपर ही ऊपर है, राइट। तो कहीं ना कहीं मेरे को सिचुएशन बिल्कुल अच्छी नहीं लगती। अगेन नियत वाहिनी, मैं वॉर के बिल्कुल अगेंस्ट हूँ, no war, absolutely no war, but the thing is कि हमें यहाँ पे लॉकहीड मार्टिन में ऐसी चीज़ें दिख रही हैं जो मुझे लगता है कि बाकी डिफेंस कंपनीज आप प्ले नहीं कर सकते, इंडिया के थ्रू तो बिल्कुल ही नहीं कर सकते। अब मैंने यहाँ पे ट्रेडिंग के लिए ज़रूर उठाया हुआ है, इनफैक्ट आप लोगों का लास्ट वीक का आई थिंक चार्ट भी बीडीएल था, तो कहीं ना कहीं हम प्ले तो कर रहे हैं पूरे सेक्टर को, बट वहाँ पे मुझे लग रहा है मैं इन्वेस्ट कर सकता हूँ क्योंकि प्रोफेशनली मैनेज्ड कंपनी है, राइट। तो that is the second company that I have already bought. तीसरी चीज़ जो मैं अगले फाइनेंशियल ईयर में बाई करूंगा आराम से, दैट इज अडोबी। तो मेरा जो भी वीडियो एडिटिंग आप देखते हैं प्रीमियर प्रो पे होती है, आपको थोड़े बहुत डिज़ाइन से इधर उधर दिखते हैं, आफ्टर इफेक्ट से बनते हैं। Photoshop is definitely you know one of the best software out there. आपका फिर इलस्ट्रेटर हो गया, अगेन सब्सटीट्यूट हार्डली इन प्रोडक्ट्स के कोई। और मेटावर्स में जितनी ग्रोथ आएगी, एडवर्टाइजमेंट, डिज़ाइनिंग, डिजिटल चीज़ है, वो सारी बहुत ज़्यादा बढ़ेंगी। मार्केटिंग मेटावर्स के अंदर बहुत ज़्यादा होनी है। सो, मेरे को लगता है वो सारा काम होगा ही अडोबी के सॉफ्टवेयर से। एंड इस समय मार्केट ने एक अच्छी करेक्शन भी दी है। Adobe is something that I think is irreplaceable at this moment, तो फिर मैं वो चीज़ भी खरीदना चाहूँगा। So these are the three instruments that I will be buying and इनके लॉजिक मैंने आपको बता दिए हैं। नाउ द थिंग इज कि मेरी कैपिटल एलोकेशन क्या है यूएस मार्केट्स में। So let's say if I have hundred rupees, तो वन रुपी यूएस मार्केट्स में है। Initially I was planning to go up till five rupees, but वो मैं नहीं कर रहा because we have significantly increase our trading capital. तो मेरे को अब ज़रूरत नहीं लग रही कि मैं बहुत ज़्यादा वहाँ पे एक्सपोजर लूँ यूएस मार्केट्स में, but I will be buying these three instruments. और धीरे धीरे मेरा जो गोल है वो यही रहेगा कि इसको थ्री परसेंट में कर दूँ portfolio का। अभी डिसाइडेड नहीं है कि थ्री तक जाएगा नहीं जाएगा, बट अगर जाता है तो three would be the limit. तो ninety seven percent is still going to be in the Indian markets as of you know my decision that I made right now.
तो अभी की नॉलेज के हिसाब से, अभी की सिचुएशन के हिसाब से मेरा जो मेन investment है वो इंडिया में ही रहने वाला है। मेरे को कोई शौक नहीं है ज़बरदस्ती ज़्यादा टैक्स भरने का, मेरे को कोई शौक नहीं है ज़बरदस्ती ज़्यादा फ़ी पे करने का, बट मेरे को ज़रूर शौक है ऐसी चीज़ों को you know उनमें पार्टिसिपेट करने का जो मैं इंडिया से नहीं कर सकता। So those are some things that I am buying and I think आप लोग इनको देख सकते हैं। But again if you are a stock selector, stock picker, तो आप इन चीज़ों में जाएं। आप मुझसे कह सकते हो Jatin why are not buying Apple, why are you not buying Amazon, you know आप बिल्कुल कह सकते हैं और बहुत ही फेयर क्वेश्चन है। नाउ मेरे को क्या लगता है कि नेक्स्ट जनरेशन इंटरनेट ईटीएफ जो मैंने लिया हुआ है ARK W, that should buy whatever they like. उनको टेक्नोलॉजी पे जो पसंद आएगा उनको ले लेना चाहिए, मेरे को उसमें दिक्कत नहीं लगती। I also think कि अगर ये टेक कंपनीज इस हिसाब से आगे बढ़ती रहीं, पहली चीज़ आप लोगों को सबको बहुत यहाँ पे क्लियर हो जाना चाहिए, स्पेशली जो रशिया के साथ इन कंपनीज ने किया है कि you know they have withdrawn their business, shut down their businesses. आज तक ऐसा कभी भी नहीं हुआ। अमेरिका ने खूब वॉर स्टार्ट करी है बट उस समय कोई कुछ नहीं बोलता। यहाँ पे एक वॉर हुई है जिसको ये मैं कहूँगा कि प्रोवोकेशन पूरी नेटो और यूएस की थी, बट समहाउ इसके अंदर सबको बहुत ज़्यादा दिक्कत हो गई कॉर्पोरेट्स को। तो कोई ये दूध के धुले नहीं है, कोई इनके एथिक्स के स्टैंडर्ड नहीं है। I will be very honest about it, right. But है क्या कि बस अब पुल कर रहे हैं अपना कि सैंक्शन है, ये है वो है, तो कर लो। Russia saying will nationalise your assets, बिल्कुल कर देना चाहिए मेरे ख्याल से, बिल्कुल बकवास है ये इनका सारा। तो इनको करो नेशनलाइज एसेट्स को, क्योंकि आपने खुद रातों रात कंपनी बंद कर दी, जबरदस्ती के सैंक्शंस लग रहे हैं। रशियन इंडिविजुअल्स पे भी बहुत सैंक्शंस लग रहे हैं, ऐसा नहीं कि रशिया की गवर्नमेंट पे लग रहे हैं या रशिया एज अ कंट्री पे लग रहे हैं, रशियन लोगों पे भी लग रहे हैं। तो वो मुझे कहीं ना कहीं लग रहा है बहुत एक्सट्रीम है और ये ज़बरदस्ती का इनको बहाना मिल गया सब करने का, प्लान तो इनका पहले से ही था। मुझे क्या लगता है जैसे जैसे टेक कंपनीज और पावरफुल होती जाएंगी ना, और डेमोक्रेट्स ने बहुत बार बोला है, अब यूएस के अंदर रिपब्लिकन्स एंड डेमोक्रेट्स होते हैं, Republicans are I would say more business minded, Democrats are more socialist communist type के। वो मानते नहीं है कि कम्युनिज्म क्योंकि उसके अगेंस्ट रहे हैं, बट वो सोशलिज्म के ऊपर पूरा है। एंड सोशलिज्म एंड कम्युनिज्म आप देखोगे बहुत सिमिलर लाइन्स पे वर्क करता है, राइट। सो बेसिकली अब क्या है कि उन्होंने बहुत बार बोला है कि we need to divide these big companies, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा पावर में आ गई हैं, इनके पास कंट्रोल बहुत ज़्यादा हो गया है। एंड रशिया में जिस हिसाब से आप देख रहे हो कि इन कंपनीज ने पुल आउट किया और जैसे लोगों को नुकसान हो रहा है, तो इंडिया जैसी कंट्रीज़ और बाकी कंट्रीज़ को ये समझ आ जाना चाहिए कि we do not need to depend on these companies. India के पास रुपए है तो अगर आज को वीज़ा मास्टर कार्ड यहाँ से कट लेता है तो हमें कोई नुकसान नहीं होएगा ज़्यादा। बट आप सोचो रशिया जैसी कंट्री में Visa and Mastercard went away overnight, and वहाँ पे फिर उनको एक चाइनीज़ पेमेंट इंटरफेस लाना पड़ा है जिससे अब टाई अप करके नए क्रेडिट कार्ड्स इशू हो रहे हैं। At least we have UPI. तो कहीं ना कहीं फाइनेंशियल सिस्टम के अंदर we have you know I would say dependence on ourselves, आत्मनिर्भर हम हैं, बट कहीं ना कहीं हमें सोशल मीडिया की साइड पे भी बनना पड़ेगा। And specially these big tech companies which command so much power. अब आप ये वीडियो YouTube पे देख रहे हैं जो कि गूगल का पार्ट है, जो कि जो यूएस कहेगा वो करेगी। तो मुझे कहीं ना कहीं लगता है कि ये हमें भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है समझना कि यहाँ पे हमें इन पे डिपेंडेंस ख़त्म करनी है किसी भी तरीके से।
एंड कहीं ना कहीं मेरे को लगता है कि यूएस के अंदर भी ये बात चल रही होगी कि इनमें इतनी ज़्यादा पावर है, so we need to put in certain restrictions because these guys are defining the law now, right. आप देख सकते हो कि टैक्सेस इनको कितने कम पे करने पड़ते हैं बिकॉज टैक्स हेवंस में इन्होंने अपनी कंपनीज फॉर्म करके या रजिस्टर करा रखी हैं। सो एप्पल का हम सबको पता है, गूगल का पता है, आयरलैंड का आता रहता है कि आयरलैंड में कंपनी रजिस्टर्ड है तो बिलियंस ऑफ डॉलर्स वहाँ पे है, तो उसको वो बाहर नहीं निकालते, कैश ही पड़ा हुआ है बहुत ज़्यादा। एप्पल की बुक्स पे आप कैश देखेंगे बहुत ज़्यादा कैश है, राइट। तो वो कहीं और सर्कुलेट नहीं कर रहे उसे क्योंकि वो इधर उधर लाएंगे तो फिर टैक्स लगने लग जाएगा, तो वो अपना पैसा जोड़ के अपना चले जा रहे हैं। तो अगर आप प्ले करना चाहते हैं इन्हें आप करें, मैं प्ले इनको नहीं कर रहा बिकॉज आई थिंक कि ओवर टाइम यहाँ पे हाई चांसेस हैं कि डेमोक्रेट्स ही इनको बिगाड़ना शुरू कर दें कंपनीज को। एंड uh, देखो पावर में कौन रहता है, यूएस में क्या होता है। In fact Trump was I think the only president who didn't start a new war. अब ये वाली तो देखो आपकी बाइडेन की टर्म में ही हुई है। So and I you know do blame NATO and US for what they have done. और कहीं ना कहीं जो हो रहा है वो बिल्कुल गलत है। मैं ये नहीं कह रहा कि रशिया ने अटैक करके सही किया, बट रशिया कब से कह रहा है कि ये एक्सपेंशन मत करो, एंड you know वही है कि आप पीछे पड़े रहो, पीछे पड़े रहो। तो अब भुगत कौन रहा है? यूक्रेन के लोग भुगत रहे हैं, बताओ। सो आई थिंक, और रशिया के लोग, मतलब common people. So since I know Russian language, तो I am connected with a lot of people from Russia and Ukraine, मतलब टीचर्स वगैरह जो हो गई सब YouTube पे, इंस्टाग्राम पे उन्हें ही फॉलो करते हैं। यूक्रेन में डेफिनेटली बहुत दिक्कत है, बट रशिया में आपका ये पेपाल वगैरह सब बंद हो गया तो उनको पेमेंट्स नहीं जा रही, तो टीचर्स आर नाउ स्ट्रगलिंग और इन्फ्लेशन इंटरनली बहुत ज़्यादा बढ़ रही है। So the people are suffering now because weapons बेचने हैं। Maybe you agree with my thought process, maybe you do not, it doesn't matter to me and it shouldn't matter to you as well. But मेरे को अपना यहाँ पे पॉइंट रखना बहुत ज़रूरी था और मेरे को बताना ज़रूरी था कि मैं क्या बाई कर रहा हूँ वहाँ पे और मैं क्यों बाई कर रहा हूँ। Now you need to see कि आपको किस चीज़ की ज़रूरत है, जिस चीज़ की ज़रूरत है वो लें, ज़बरदस्ती बाइंग ना करें, क्योंकि यूएस में इन्वेस्ट करने को ना बहुत अच्छे से पिच किया जा रहा है। बीच में चाइना की इन्वेस्टमेंट्स को बहुत अच्छे से पिच किया जा रहा था, देन सबको पता चला गवर्नमेंट का कंट्रोल कितना रहता है उनकी ब-, बहुत सारी कंपनीज पे, तो that is maybe not the ideal investment destination. तो पहले वॉल स्ट्रीट पुश कर रहा था ये आपको यूएस मार्केट्स के अंदर बहुत ज़्यादा कि भैया चाइना में इन्वेस्ट करो, और फिर बहुत अच्छी डॉक्यूमेंट्रीज भी आई और फिर उसके अगेंस्ट भी डॉक्यूमेंट्रीज आई जिससे पता चला कि नहीं नहीं आप ऐसे नहीं कर सकते। इस समय ग्लोबली यूएस के अंदर इन्वेस्टमेंट्स को बहुत ज़्यादा पुश किया जा रहा है, वो हमें दिख रहा है। मतलब आप सोचो यहाँ पे सारे mutual fund जो यूएस के प्रोडक्ट्स निकाल रहे हैं, अगर इंडियन मार्केट्स में हम रिटर्न्स ला रहे होते किसी का ध्यान भी नहीं जाता कि यूएस मार्केट्स में पैसे लगाना है। I am pretty sure if you will compare the returns of Nasdaq in the last ten years to our IT index, बहुत सिमिलर आनी है और हो सकता है हमारा आईटी इंडेक्स ने आउट परफॉर्म किया हो, पर ध्यान नहीं जाता ना। अच्छा ये ध्यान रखना कि आपको टैक्सेस ज़्यादा देने हैं बाहर। आई थिंक आपके लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन्स जाता है बीस परसेंट का, और शॉर्ट टर्म तो होता ही नहीं है उसके अंदर, आपको इनकम में ही ऐड करके देना पड़ता है जिस भी ब्रैकेट में आप आ रहे हो तो। और लॉन्ग टर्म भी मेरे ख्याल से दो साल के ऊपर है, you will have to recheck, I do not remember much, but मैं जो खरीद रहा हूँ मैं बेचने के लिए नहीं खरीद रहा, तो I am buying because I want to buy those things. Plus उससे क्या होगा कि मुझे वहाँ की बहुत सारी चीज़ें और समझ भी आती रहेंगी।
So this is what I am doing. बहुत ही मिनिस्क्यूल एलोकेशन में मैं जा रहा हूँ यूएस मार्केट्स में for number of reason that I have already given you. थोड़ा हो सकता है हमने इधर उधर की बातें भी कर ली हों जिससे मे बी आपका थॉट प्रोसेस थोड़ा खुले, specially if you watch just you know limited media तो आपको समझ नहीं आएगा, दोनों पक्ष की बात आपको पता नहीं चलेगी। So you never able to make up your mind कि एक्चुअली सच क्या है और झूठ क्या है। When you listen to both sides of the story maybe then you realise कि what is the truth and what is you know being projected as the truth. तो वो सारी चीज़ें आजकल वैसी बहुत ज़्यादा चलती हैं, पूरे टाइम आप मीडिया से कनेक्टेड रहते हो तो you know माइंड आपका मोल्ड करना किसी भी एक डायरेक्शन में बहुत आसान है। So guys, anyway, uh, you know, three instruments that I am buying or I have bought or I will be buying. ARK W, A R K W, E T F है वो। Second is Lockheed Martin. Planes भैया देखो मज़ा आ जाता है, मतलब मेरे को प्लेन्स और किस किस लड़के को इंटरेस्ट नहीं होता है फाइटर प्लेन्स देखने में। सुखोई का सू फिफ्टी सेवन है विच इज़ फिफ्थ जनरेशन, बहुत ही शानदार। वो रशियन गवर्नमेंट के अंडर आती है कंपनी, इसलिए मैं दिमाग नहीं लगा रहा। और प्लस हमारे पास अभी कोई तरीका नहीं है कि मॉस्को स्टॉक एक्सचेंज में मैं शेयर्स खरीद लूँ, राइट। बट अगर आप उस प्लेन को देखोगे ना, आप ये इनके रैप्टर वैप्टर सब भूल जाओगे, आपको लगेगा भैया क्या बनाया है, वो है प्लेन। तो, तो फाइटर प्लेन मुझे तो लगता है हम सबको इंटरेस्ट है बहुत ज़्यादा, तो वो चीज़ हो गई। So Lockheed Martin. And third is you know Adobe, Adobe जो भी आप कहना चाहते हैं उससे। I think irreplaceable softwares, and that is why I'm buying these three instruments in the US market. So thank you so much for watching this one. Guys, इस मंथ के लिए अगेन मैं आपको रिमाइंड करा रहा हूँ, Telegram is you know open for just five thousand rupees, life time membership है। उसके अंदर मुझसे बहुत लोग कहते हैं लाइफ टाइम का क्या मतलब, तो देखो यार, कोई भी काम जब हम करते हैं तो यही मान के करते हैं कि उसको लाइफ लॉन्ग कंटिन्यू करेंगे, जब तक कर सकते हैं तब तक करेंगे। तो मैं आपसे सिर्फ पाँच हज़ार रुपये ले रहा हूँ और मैं आपको एक चीज़ की गारंटी कर रहा हूँ कि जब भी मुझे चैनल बंद करना होगा मैं आपको वन ईयर इन एडवांस बता दूंगा। तो बेयर मिनिमम एक साल तो आपके पास रहना ही रहना है, और अभी मेरा कोई प्लान नहीं है उसको बंद करने का। Telegram is definitely independent of YouTube, which I have realized is a very very sensible decision, since आप देख सकते हैं कि YouTube और गूगल की क्या दिक्कतें हो रही हैं। मेरी सारी जो रशियन लैंग्वेज की टीचर्स हैं, they shifted to Telegram. So after seeing all of this, I have decided कि टेलीग्राम बिल्कुल इंडिपेंडेंटली रन होने वाला है, YouTube से उसका कोई कनेक्शन ही नहीं रखना मुझे, because you never know what happens with one platform. और वो अगर आप वहाँ पे कनेक्ट होते हैं तो वहाँ पे कंटेंट आपको और ज़्यादा मिलता है इनफैक्ट, और बहुत रेगुलर मिलता है और बहुत सारी चीज़ें मिलती हैं। So if you are interested in the equities market, I think it makes a lot of sense for you to be part of that Telegram channel. और अगर आपको है कि नहीं मुझे तो हल्का फुल्का ही देखना है, कभी कभी मैं तो सिर्फ mutual funds में ही हूँ, मुझे कोई इंटरेस्ट नहीं है, तो फिर मे बी आपके लिए वो जगह ठीक नहीं है। If you are interested, I think you can gain a lot from my knowledge and from my learnings, क्योंकि मेरे तो देखो रोजी रोटी यही है, राइट। तो अपन तो यहीं रहने वाले हैं मार्केट के अंदर, यही काम समझ आता है हमें बहुत अच्छे से, तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है उससे आपको बेनिफिट हो सकता है। So the choice is yours, कोई आपको फोर्स नहीं कर रहा, but, uh, for this month only March, the cost, one time cost, only one time cost is five thousand. वो अगले महीने से ऊपर जाने वाली है एंड वो लगातार अब ऊपर जाएगी बिकॉज मेरा नया ट्रेडिंग सिस्टम इन प्लेस आ गया है। एंड क्योंकि जो मेरा नया ट्रेडिंग सिस्टम इन प्लेस आया है उससे मुझे लग रहा है कि आप लोगों को मैं वहाँ पे चार्ट्स और ज़्यादा समझा पा रहा हूँ। So that thing has increased, so your ability to earn money has increased in that channel, तो फिर उसके कहीं ना कहीं कॉस्ट ऊपर जानी ही जानी है। So thank you so much for watching this one. I will see you next week with a stock analysis video, but इस सैटरडे आप लोगों के लिए आएगा चार्ट ऑफ द वीक, तो वो तो है ही, but next week next Wednesday आप लोगों के लिए डेफिनेटली एक स्टॉक एनालिसिस आएगा। वो मैं डिसाइड कर रहा हूँ अभी किस पे लाऊं, बट एक स्टॉक एनालिसिस ड्यू है मेरा इस महीने के लिए, और तो वो आप लोगों के लिए आ जाएगा अगले हफ्ते। So thank you so much, I see you in the next one. Bye bye, जय हिंद।